Delhi कैपिटल की धमाकेदार जीत के बाद IPL 2022 की Points Table में हुए बड़े बदलाव, रॉयल चैलेंजर बेंगलोर को लगा बड़ा झटका तो Delhi कैपिटल पहुँची प्लेऑफ के बिल्कुल करीब। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल Dhaker Cricket में। IPL 2022 की Points Table का हम आपको पूरा समीकरण इस वीडियो में बताएँगे कि आखिरकार अब बचे हुए मुकाबलों में से कौन सी टीम कितने मुकाबले जीत कर प्लेऑफ में पहुँच सकती है और किस टीम को हराकर प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की करने वाली है। तो दोस्तों ये सब जानने के लिए बने रहें इस वीडियो के पूरे आखिर तक। और साथ ही आप भी चाहते कि आपकी फेवरेट टीम IPL 2022 के प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की करे तो कर दीजिए इस वीडियो को दिल से एक लाइक और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो दोस्तों फिलहाल IPL 2022 की Points Table की हम बात करें तो सिर्फ एक ही टीम ऐसी है जो अब तक प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की कर पाई है, वो है गुजरात टाइटंस की टीम। तो वहीं पर दो टीमें ऐसी है जो IPL 2022 से बाहर हो चुकी है, वो है चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस। इसके अलावा दोस्तों बाकी बची हुई सात टीमों के बीच अभी भी प्लेऑफ की रेस बनी हुई है। तो यह काफ़ी रोमांचक हो चुका है कि कौन सी टीम प्लेऑफ में पहुंचेगी और कौन सा मुकाबला जीतने के बाद वो प्लेऑफ में पहुँच सकती है। तो चलिए दोस्तों हम जानते हैं IPL 2022 की Points Table का पूरा समीकरण। तो दोस्तों फिलहाल हम बात करते हैं नंबर 10 से। तो यहाँ पर मुंबई इंडियंस की टीम है जिन्होंने अब तक 12 मुकाबलों में से सिर्फ तीन ही मुकाबले जीते हैं और इनके 6 पॉइंट हैं। ये टीम भले ही बाहर हो चुकी है लेकिन अभी भी ये अपने बचे हुए दोनों मुकाबलों में दो टीमों का समीकरण बिगाड़ सकती है। इनके मुकाबले Delhi कैपिटल और सनराइज हैदराबाद के सामने हैं। अगर दोनों मुकाबले मुंबई इंडियंस जीतती है तो अपने साथ साथ उन दोनों टीमों को भी बाहर ले जा सकती है ये प्लेऑफ की रेस से। वहीं पर दोस्तों हम बात करें नंबर 9 की तो यहाँ पर चेन्नई सुपर किंग्स है जिन्होंने 13 में से सिर्फ 4 मुकाबले जीते हैं, लेकिन ये टीम भी राजस्थान रॉयल्स को अगर आखिरी मुकाबले में हरा देती है तो उनका समीकरण जरूर बिगाड़ सकती है। हालाँकि राजस्थान रॉयल्स अपनी प्लेऑफ में जगह पक्की कर लेगी, भले ही इनके खिलाफ मुकाबला जीते या न जीते। वहीं पर दोस्तों नंबर सात पर इस समय मौजूद है सनराइज हैदराबाद की टीम जिन्होंने 12 में से 5 मुकाबले जीते हैं और इनके 10 अंक है, जबकि net run rate minus zero point दो सौ सत्तर है। ये टीम प्लेऑफ में अब भी पहुंच सकती है अगर अपने दोनों मुकाबले शानदार तरीके से जीत लेती है तो। और साथ ही रॉयल चैलेंजर बेंगलोर और Delhi कैपिटल एक भी मुकाबला अब ना जीते तो ये टीम प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की कर सकती है। वहीं पर दोस्तों नंबर सात पर मौजूद इस समय पंजाब किंग्स की टीम का हाल भी कुछ ऐसा ही है। ये टीम तेरह मुकाबले खेल चुकी है जिसमें से छः मुकाबले जीते हैं जबकि सात मुकाबले हारे हैं और इनके बारह पॉइंट हैं। ये टीम अपना आखिरी मुकाबला अगर जीतती है जो कि सनराइज हैदराबाद के सामने है, अगर वहां पर बड़े अंतर से ये जीत दर्ज करती है और Delhi कैपिटल और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर अब कोई मुकाबला नहीं जीती और उनसे इनकी नेट रन रेट बेहतर होती है तो ये टीम प्लेऑफ में चौदह अंकों के साथ अपनी जगह पक्की कर लेगी। वहीं पर दोस्तों नंबर छः टीम की हम बात करें तो यहाँ पर मौजूद है कोलकाता नाइट राइडर्स जिन्होंने अब तक तेरह मुकाबले खेले जिनमें से छः मुकाबले जीते जबकि सात मुकाबले हारे हैं और इनके बारह पॉइंट हैं।
नेट रन रेट इनकी प्लस ज़ीरो पॉइंट एक सौ साठ है। ये टीम अपना आखिरी मुकाबला जीती है जो कि लखनऊ सुपर जायंट्स के सामने है और इसके बाद इनकी नेट रन रेट काफ़ी शानदार रहती है और Delhi कैपिटल और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर कोई भी मुकाबला अब नहीं जीतती है तो यह टीम प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की कर सकती है। वहीं पर दोस्तों नंबर पाँच टीम की हम बात करें तो यहाँ पर रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की टीम अब नंबर चार से नंबर पाँच पर खिसक चुकी है। इस टीम के तेरह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से सात मुकाबले जीते जबकि छः मुकाबले हारे हैं और इनके चौदह पॉइंट हैं। नेट रन रेट इनकी माइनस ज़ीरो पॉइंट तीन सौ तेईस है। ये टीम अपना आखिरी बचा हुआ मुकाबला गुजरात टाइटंस के सामने जीतती है और अगर Delhi कैपिटल अपना आखिरी मुकाबला नहीं जीतती है तो ये टीम प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की कर लेगी, जबकि Delhi कैपिटल अपना आखिरी मुकाबला जीतती है और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर भले ही अपना आखिरी मुकाबला गुजरात टाइटंस के सामने जीत ले, लेकिन इनकी नेट रन रेट काफ़ी ज़्यादा माइनस में है, जो कि Delhi कैपिटल से प्लस में ज़्यादा नहीं हो सकती है, जिसके चलते ये टीम जीत कर भी बाहर हो जाएगी। यानी कि ये टीम चाहेगी कि खुद जीते, लेकिन Delhi कैपिटल हारे, अगर ऐसा होता है तो ये टीम प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की कर लेगी। वहीं पर दोस्तों नंबर चार पर मौजूद Delhi कैपिटल की टीम के तेरह मुकाबलों में सात जीत के साथ ही अब चौदह पॉइंट हो चुके हैं। Net run rate plus zero point दो सौ पचपन है। ये टीम चाहेगी कि अपना हर हाल में आखिरी मुकाबला जीते, अगर ऐसा होता है तो ये टीम प्लेऑफ में जगह पक्की कर लेगी। जबकि अगर अपना मुकाबला हारती भी है तो ये टीम चाहेगी कि रॉयल चैलेंजर बेंगलोर भी हारे और Kolkata Knight Riders, Punjab Kings और सनराइज हैदराबाद की टीम के नेट रन रेट इनसे ज़्यादा अच्छी ना हो तो ये टीम प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की कर लेगी। वहीं पर दोस्तों नंबर तीन पर मौजूद है लखनऊ सुपर जायंट्स, जिन्होंने तेरह में से आठ मुकाबले जीते और इनके सोलह अंक हो चुके हैं, जबकि नेट रन रेट भी प्लस ज़ीरो पॉइंट दो सौ बासठ है। तो ये टीम प्लेऑफ में पहुँच जाएगी अगर अपना आखिरी मुकाबला जीतती है तो। अगर हारती भी है तो बड़े अंतर से ना हारे तो इनका जाना तय है, इन्हें कोई बाहर नहीं कर सकेगा। लेकिन अगर ज़्यादा बड़े अंतर से हारती है तो फिर इनके लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। वहीं पर नंबर दो पर मौजूद है राजस्थान रॉयल्स, जिन्होंने तेरह में से आठ मुकाबले जीते और इनके भी सोलह अंक हैं। इनकी net run rate plus zero point तीन सौ चार है, जो काफ़ी शानदार है। यानी कि यह टीम भी तय हो चुकी है कि प्ले ऑफ में पहुंच जाएगी अगर अपना आखिरी मुकाबला बड़े अंतर से नहीं हारती है तो। वहीं पर दोस्तों फिलहाल हम बात करें नंबर वन टीम की, तो यहाँ पर गुजरात टाइटंस की टीम नंबर वन पर बनी हुई है। इन्होंने तेरह मुकाबले खेले जिनमें से दस मुकाबले जीते, जबकि तीन मुकाबले हारे और इनके बीस अंक हो चुके हैं। ये टीम प्लेऑफ में अपनी जगह पक्की कर चुकी है, लेकिन आखिरी मुकाबले में RCB को हराकर उनका गेम जरूर बिगाड़ सकती है। तो दोस्तों आपके हिसाब से कौन सी चार टीमें प्लेऑफ में पहुंच सकती है, हमारे बताए हुए समीकरण के साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।